हेलो दोस्तों, मैं TARIK मलिक आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल optometry with TARIK पर। आज हम बात करने वाले हैं Polarized Lenses के बारे में। क्या होते हैं Polarized Lenses, क्या उनसे फ़ायदा मिलता है, कैसे बनाए जाते हैं Polarized Lenses, कैसे पहचाने कि ये एक Polarized lens है या नहीं, और क्या-क्या इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। और शुरू करने से पहले अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए वीडियोस की नोटिफिकेशन जल्दी मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली बात जो हम देखेंगे वो होगा कि polarization ऑफ लाइट का मतलब क्या है। Polarized Lenses को समझने से पहले हमें ये समझना ज़रूरी है कि क्या होता है एक Polarized light. तो अगर आप इस डायग्राम को देखेंगे तो यहाँ पर जो आपको पहली रे दिख रही है उस रे को हम unpolarized light कहते हैं। Unpolarized light का मतलब होता है कि जब एक लाइट हर डायरेक्शन में वाइब्रेट हो, कोई भी लाइट सोर्स जो है जब वो सोर्स लाइट एमिट करती है तो लाइट के पार्टिकल्स सारे डायरेक्शन जो भी पॉसिबल है उसमें वाइब्रेट करने लगते हैं, और ये लाइट जब आपकी आंखों पर एक किसी भी फ्लैट सरफेस से गुजर कर लगती है तो ये आपके लिए ग्लेयर या फिर डिस्टर्बेंस पैदा करती है। तो पोलराइजिंग फिल्टर जो है वो ऐसा फिल्टर है जो कि एक पर्टिकुलर एंगल पे सारे रेज को ब्लॉक करता है और एक ही एंगल पर लाइट को अलाउ करता है। जिस एंगल पर वो उस लाइट को अलाउ किया जाता है उस लाइट को हम कहते हैं Polarized light. अगर आप देखेंगे यहाँ पे दो कंपोनेंट है, एक जो है हॉरिजॉन्टली वाइब्रेट हो रही है मतलब 180 डिग्री के प्लेन पे, और एक जो है 90 डिग्री के प्लेन पे वाइब्रेट हो रही है। अब हमने एक पोलराइजिंग फिल्टर लगाया है जो कि 90 डिग्री के एक्सिस पर है। अब इस एक्सिस पर होने की वजह से क्या होगा, जो भी आपकी रेज 90 डिग्री से पैरेलल है वो पास होंगी और बाकी सारी रेज जो हैं वो इससे टकरा कर ब्लॉक हो जाएंगी, जिससे कि हमें क्या मिलेगा, हमें एक वर्टिकली Polarized light मिलेगा, जिसकी वजह से हमें ना तो डिस्टर्बेंस आएगी ना तो कोई ग्लेयर आएगा। अब बात करते हैं कि इसका हमारे स्पेक्टेकल्स में या फिर चश्मों में क्या application है। कभी भी अगर आप देखेंगे, अगर कोई रे ऑफ लाइट किसी प्लेन सरफेस से वाइब्रेट होकर आती है, उस वाइब्रेशन से आने के बाद वो जो है वो दोनों प्लेन पर वाइब्रेट करती है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों। अब इसमें जो है हॉरिजॉन्टल या फिर 180 डिग्री की जो लाइट है वो हमारे लिए ग्लेयर क्रिएट करती है, और जो वर्टिकल वाली है वो हमें देखने के लिए ज़रूरी है। तो इस पर क्या होता है, अगर आप देखेंगे कभी भी आप ड्राइव कर रहे हैं तो आपको जो सूरज की रेज है वो किसी और स्क्रीन से रिफ्लेक्ट होके और ज़्यादा डिस्टर्बिंग लगती है। या फिर अगर आप कभी भी किसी वाटर बॉडी या फिर तालाब या पानी के किसी स्रोत के आसपास गए होंगे तो आपको जो सूरज का रिफ्लेक्शन है वो उसके सरफेस पे बहुत ही चमकता हुआ दिखता है, जिसकी तरफ हम नहीं देख पाते हैं। ये जो है ये है ग्लेयर। इस ग्लेयर को कट ऑफ करने के लिए जो लेंस हम यूज़ करते हैं उस लेंस को कहा जाता है Polaroid lens, जो कंसेप्ट हम ऑलरेडी पिछले स्लाइड में देख चुके हैं। ये लेंस क्या करता है, जो आपका हॉरिजॉन्टल वाइब्रेटिंग लाइट है उसको ब्लॉक करके सिर्फ वर्टिकल को अलाउ करता है, जिसके वजह से आपको इमेज तो क्लियर दिखती है बट उसमें कोई भी ग्लेयर नहीं होता है। तो अगर आप इन दोनों इमेजेस को देखेंगे, यहाँ पे क्या है, जैसे ही पानी से रिफ्लेक्ट होके लाइट आ रही है वो सारे डायरेक्शन में वाइब्रेट कर रही है, जिसके वजह से आपके रेटिना को बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस होता है। पर जैसे ही आपने एक Polarized lens लगाया तो उसके वजह से क्या होता है, जितने आपके हॉरिजॉन्टल या फिर अलग-अलग एक्सिस में वाइब्रेट होने वाली लाइट है उनको ब्लॉक करके सिर्फ वर्टिकल को ही अलाउ किया जाता है, जिसके वजह से आपको एक क्लियर और शार्प इमेज मिल रही है। ये सेम एग्जाम्पल अगर आप देखेंगे, यहाँ पे सूरज की जो रोशनी है वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग है, पर पोलरॉइड पहनने की वजह से वो रेज जो है वो ब्लॉक होकर आपको स्ट्रेट जो वर्टिकल वाली ज़रूरी है वो आपको क्लियरली आ रही है और आपको जो पिक्चर की या फिर इमेज की क्वालिटी है वो ज़्यादा अच्छी मिलती है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे आपको रिफ्लेक्शन परेशान कर सकते हैं। अगर आप देखोगे यहाँ पे शिप से अगर आप इस सरफेस को देख रहे हो या फिर गाड़ी चलाते समय, तो यहाँ बहुत सारे रिफ्लेक्शन जो है वो फ्लैट सरफेस जो कि आपके रोड से आ रही है। पर जैसे ही हमने इस Polarized lens को यूज़ किया, ये क्या करेगा, आपकी जो पर्टिकुलर रेज है उनको वो ब्लॉक कर देगा हॉरिजॉन्टल, और उसके वजह से आपकी जो वर्टिकल वाली है उनको अलाउ करेगा। अब यहाँ पर क्या होगा, हॉरिजॉन्टल वाली सारी ब्लॉक हो गई और आपकी वर्टिकल वाली को अलाउ किया जाएगा, जिसके वजह से ग्लेयर कम होकर आपको क्लियर दिखेगा। यहाँ पर आप देखोगे तो आपका जो मटेरियल है वो इस तरह प्लेस किया जाता है, जिसके वजह से आपकी सारी जो है हॉरिजॉन्टल ब्लॉक हो जाए और वर्टिकल को अलाउ किया जाए। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे, जैसे ही पोलराइज को अप्लाई किया जाता है, रोड से आने वाली सारी ग्लेयर जो है वो कट ऑफ हो जाती है। यहाँ पर जैसे ही आपने Polarized lens लगाया, जो रिफ्लेक्शन आपके वाटर के सरफेस से आ रही थी वो कट ऑफ हो गई और आपको वाटर के नीचे का जो भी है वो क्लियरली दिखने लग जाता है। ये एडवांटेज है या फिर application है आपके Polarized Lenses के। अब हम देखेंगे कि कैसे Polarized Lenses बनाए जाते हैं। Polarized Lenses को बनाने के लिए एक पीवीए की शीट जो है, जिसे हम कहते हैं Polyvinyl Alcohol, उस शीट को आयोडीन में डिप किया जाता है। Polyvinyl Alcohol जो है वो आयोडीन को अब्जॉर्ब कर लेता है और उनको एक पर्टिकुलर लाइन या फिर सीक्वेंस, जैसे हमने पिछले वाले स्लाइड में देखा था, एक पर्टिकुलर लाइन में अरेंज कर देता है। इस शीट को दो roll of C A B, cellulose acetate butyrate, in short एक प्लास्टिक के बीच में सैंडविच किया जाता है। तो इससे क्या होता है कि दो प्लास्टिक की शीट के बीच में एक ऐसी लेयर होती है जहाँ पे एक एटम्स को लाइन से लगाया जाता है या फिर आयंस को लाइन से लगाया जाता है जो कि लाइट को एक पर्टिकुलर एंगल पे अब्जॉर्ब कर ले एंड बाकी लाइट जो है जो उससे पैरेलल है उसके अलाउ करे जाने के लिए, जिसके वजह से हमें मिलता है एक Polarized lens. यहाँ पर आपको दो टेक्निक दिखाई गई है, एक जो है जिसे कहा जाता है standard film based polarise construction और एक है जो है नॉन फिल्म बेस्ड। ये फिल्म बेस्ड जो है हमने ऑलरेडी देखा जो कि यहाँ पे आपका बन रहा है। ये आपकी शीट है जो कि पोलराइजिंग शीट, उसके आगे और पीछे एक एडहेसिव टेप लगाया गया है जो डबल साइडेड है और उसके आगे पीछे आपका जो लेंस मटेरियल है जो कि प्लास्टिक, उसको सैंडविच करके प्रेस किया गया है। इस प्रेस करने की वजह से आपका पोलराइजिंग शीट बीच में और आगे और पीछे आपका प्लास्टिक लेंस हो जाता है जिस पर कि नंबर ग्राइंड किया जा सकता है। नॉन फिल्म बेस्ड जो है उसमें क्या होता है, एक पोलराइज्ड की शीट को काट कर टॉप लेयर पे स्टिक कर दिया जाता है। ये जनरली आपके जो रेडीमेड Polarized Lenses होते हैं उनमें पाया जाता है और इसको हम जनरली जो प्रिस्क्रिप्शन पोलराइज्ड होते हैं उनमें देखते हैं। अब बात करते हैं कि कौन-कौन से लेंसेज में पोलराइज्ड पाए जाते हैं। जनरली आपके पोलराइज्ड जो है तीन टिंट में नॉर्मली पाए जाते हैं। एक होता है आपका ब्राउन, एक होता है ग्रे और एक होता है बॉटल ग्रीन। बॉटल ग्रीन जो कलर है सिलेक्टेड कंपनीज में ही अवेलेबल है। कॉमनली आपका ग्रे और ब्राउन इजीली अवेलेबल होता है। नेक्स्ट जो है उसे कहते हैं हम मिरर कोट्स। पोलराइज्ड में आपके मिरर कोट जो है बहुत इजीली अवेलेबल होते हैं। बहुत सारी कंपनीज जो है आपको मिरर कोट भी इसमें अलाउ करती हैं। कॉमन जो मिरर कोट हमें मिलते हैं उनमें एक होता है आपका साइन कलर, एक होता है sky blue, golden, brown and silver. ये कॉमनली आपको इजीली मिल जाते हैं। अब बात करते हैं हम एडवांटेजेस के बारे में कि क्या-क्या एडवांटेजेस हमें पोलराइड देते हैं। पहला एडवांटेज जो पोलराइड हमें देते हैं कि आपका ड्राइव करते समय आपको ग्लेयर कट ऑफ होता है, जिसकी वजह से आपका ड्राइविंग एक्सपीरियंस जो है और ज़्यादा बेटर हो जाता है एंड एक्यूरेसी ऑफ जजमेंट और ज़्यादा बढ़ जाता है। दूसरा है जो वाटर स्पोर्ट्स या फिर पानी में ज़्यादा काम करने वाले लोग हैं जिन्हें पानी पर से रिफ्लेक्शन की वजह से बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, उनके लिए पोलराइज बहुत ही यूज़फुल होता है, क्योंकि इसके वजह से उनका जो विजन है अंडर वाटर डेप्थ या फिर बाकी चीज़ें या फिर जो ग्लेयर आपके, अ, वाटर बॉडी से आ रहा है वो कम हो जाता है। तीसरा है आपको यूवी प्रोटेक्शन मिलता है। एज ये आपका एक टिंटेड लेंस होता है, इसमें कलर प्रेजेंट होता है जिसके वजह से आपका सर्टन अमाउंट ऑफ यूवी जो है इसमें ब्लॉक हो जाता है।
एंड फाइनली जो है आपका जो स्नो प्लेयर्स हैं, स्नो स्पोर्ट्स या फिर जो माउंटेन वगैरह हाइकिंग करते हैं, जहाँ पर कि फ्लैट सरफेस जो कि आपका आइस सरफेस होता है उस पर से रिफ्लेक्ट होता है, वहाँ पर ये आपको एडवांटेज होता है क्योंकि ये जो भी ग्लेयर आ रहा है एक फ्लैट सरफेस से उसे वो रोक देता है। अब बात करते हैं इसके disadvantages की। पहला डिसएडवांटेज जो है, आपको स्क्रीन या फिर कोई भी पर्टिकुलर प्लास्टिक शीट के ऊपर आपको कलर्ड हैलोज दिखेंगे। ये क्यों होता है? क्योंकि कोई सा भी लेंस या फिर कोई सा भी लेंस सरफेस जहाँ पर स्ट्रेस हो वहाँ पे आपको ये कलर्ड हैलोज दिखते हैं, क्योंकि बिकॉज ऑफ दैट स्ट्रेस आपका जो लाइट है वो अलग-अलग पर्टिकुलर वेवलेंथ से पास हो रहा है, जिसकी वजह से आपको यहाँ पे कलर्ड हैलोज दिखते हैं। दूसरा है, इन्हीं कलर्ड हैलोज की वजह से आपको जो है आपके मोबाइल की स्क्रीन या फिर टीवी स्क्रीन जो है उस पर भी कलर्ड हैलोज दिखेंगे। ये जनरली होता है टेम्पर्ड लेंसेज के ऊपर। जो टेम्पर्ड ग्लास होते हैं उनमें स्ट्रेन पैटर्न पाए जाते हैं, जिन स्ट्रेन पैटर्न को हम Polaroid Lenses के थ्रू इजीली देख सकते हैं। सेम आपको जो दिखेगा एरोप्लेन विंडो से। एरोप्लेन की एरोप्लेन की जो विंडो है वो एक रीइंफोर्स्ड आपकी स्ट्रेन्ड प्लास्टिक शीट होती है, जिसे हाईली रेजिस्टेंट और ड्यूरेबल बनाया जाता है, पर इसकी स्ट्रेंथनिंग प्रोसीजर की वजह से इस पर जो है स्ट्रेन पैटर्न आ जाता है और इस स्ट्रेन पैटर्न को आप आपके पोलराइज की वजह से दिखता है। एंड फाइनली है, जैसे कि मैंने कहा कि इसे एक पर्टिकुलर एंगल पे और ब्लॉक करने के लिए बनाया जाता है, तो जब जब आप हेड मूवमेंट करोगे आपकी जो लाइट की इंटेंसिटी है वो चेंज होगी, क्योंकि हर बार हेड मूवमेंट चेंज करने की वजह से आपका पर्टिकुलर एंगल चेंज होगा और इसी एंगल चेंज की वजह से आपको बार-बार अलग-अलग विजुअल्स या फिर अलग-अलग इंटेंसिटी ऑफ विजन्स देखने के लिए मिलेगा। अब हम देखते हैं कि कैसे पता करें कि ये एक Polarized lens है या नहीं। अगर आपके हाथ में कोई भी कलर्ड लेंस दिया जाता है और आपको पूछा जाए कि ये एक Polarized lens है या नहीं, तो आप कैसे पता करोगे? पहली जो टेक्निक है जिसे हम कहते हैं रोटेशन ऑफ लेंस। अगर आपके पास ऑलरेडी एक कट लेंस या फिर एक ओपन लेंस है जो कि आपका पोलरॉइड है, तो अगर आपने दोनों के एक्सिस को पैरेलल या फिर सीधा एक दूसरे के ऊपर रखा तो वो पूरी की पूरी लाइट जो है वो ट्रांसमिट करेगी और आपको वो आर पार या फिर क्लियर दिखेगा। पर अगर आपने दो Polaroid Lenses लिए और उन दोनों को एक के ऊपर एक रख दिया परपेंडिकुलर, जैसे कि एक को 90 और एक को 180 आपने रख दिया, इस वजह से क्या होगा कि पूरी जो रे है वो ब्लॉक हो जाएगी, क्योंकि एक वर्टिकल है जो कि आपकी सारी रेस को ब्लॉक कर रही है वर्टिकली और एक हॉरिजॉन्टल है जो कि हॉरिजॉन्टली सारी रेस को ब्लॉक कर रही है, जिसकी वजह से कंप्लीट पिच ब्लैक हो जाएगा और आपको कुछ भी आर पार नहीं दिखेगा। पर इस टेस्ट को करने के लिए आपके पास ऑलरेडी एक Polaroid lens पता होना चाहिए कि वो एक पोलरॉइड है। अगर आपने दोनों लेंसेज को लिया तब आप पता कर सकते हो।
नेक्स्ट टेक्निक है rotation of your complete spectacle. जैसे कि मैंने कहा, जैसे ही आप एंगल चेंज करोगे आपके Polarized Lenses का, उसका इंटेंसिटी जो है वो चेंज होने लगेगा। तो अगर आप उस लेंस को एक पर्टिकुलर एंगल पे रखो, एक क्लियर रहेगा, पर जैसे जैसे आप उसको रोटेट करने लगोगे उसका इंटेंसिटी जो है वो कम या फिर ज़्यादा होगा। इससे आपको पता चल जाएगा कि वो एक Polarized lens है। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू। अ, मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करें। Thank you.